गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कक्षा दस, अध्याय एट। आज हम बागवानी में पढ़ेंगे बाग लगाने के लिए भूमि या स्थान का चुनाव किस प्रकार किया जाता है, सिलेक्शन ऑफ सॉइल और प्लेस फॉर गार्डनिंग। अब देखिए, फलों के लिए आपको बाग लगाना है तो भूमि की, आपको भूमि का चयन करना है या भूमि कौन सी भूमि कैसी हो, उपयुक्त हो, उसके लिए विभिन्न कारकों का ध्यान रखते हैं, तो उसके बारे में चर्चा करते हैं। सर्वप्रथम हम बात करेंगे मृदा के प्रकार, टाइप ऑफ सॉइल। देखिए, बाग लगाने जा रहे हैं उसके लिए आवश्यक है कि जिस भूमि पर आपको बाग लगाना है उस भूमि उत्तम किस्म की हो, बहुत ही ज़्यादा रेतीली भूमि ना हो, बहुत ही ज़्यादा भारी चिकनी मिट्टी ना हो, या आपकी प्रॉब्लमेटिक सॉइल यानी अम्लीय या ऊसर भूमि यह अनुपयुक्त रहती है। बाग लगाने के लिए आपकी बलुई दोमट या मटियार दोमट भूमि सर्वोत्तम रहती है। कंकरीली पथरीली भूमि का चुनाव बाग लगाने के लिए भी नहीं करना चाहिए। अब भूमि पर्याप्त गहरी हो, पर्याप्त गहराई तक मतलब पेड़ों की जड़ें क्या है, गहराई तक जाती हैं, तो भूमि को ऊपर से ही देखकर अच्छा ना समझें, उसे सर्वप्रथम एक से डेढ़ मीटर तक खोद कर देख लेना चाहिए कि भूमि इस गहराई तक भी अच्छी है तथा भूमि समतल हो। तो दूसरा पॉइंट क्या है यहाँ, प्रॉपर ड्रेनेज यानी जल निकास का प्रबंध। भाई जिस भूमि में आप बाग लगाने जा रहे हैं अगर उसमें पानी एकत्र होगा तो आपके पौधे जल्दी मर जाएँगे, आप उसमें बाग नहीं लगा पाएँगे। तो इस बात का ध्यान रहे कि भूमि निचली भूमि ना हो, नीचे की भूमि में पानी इकट्ठा होता हो, और अगर पानी इकट्ठा होता भी है तो जल निकासी की उचित व्यवस्था होनी चाहिए उस भूमि में। ठीक है, सिंचाई की व्यवस्था तीसरा पॉइंट। अब जिस भूमि में लगाने जा रहे हैं वहाँ पे सिंचाई की उचित व्यवस्था हो, वरना पानी के अभाव में आपकी फल, जो फलोत्पादन है वो कम होगा, और अगर सीवियर कंडीशन है, बहुत ज़्यादा पानी की कमी हो गई तो पौधे जो आपके पौधे लगाने जा रहे हैं उनकी भी मृत्यु हो सकती है। अगला पॉइंट है यातायात की सुविधा, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी। अब आपका जो बाग लगाने जा रहे हैं उसका उद्देश्य क्या है कि फल पैदा करेंगे और उसको उसको बेचकर धन कमाना है, ये आपका उद्देश्य रहता है। अब अगर आपका जो बाग है वहाँ पे ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी यानी आपके बाग तक आसानी से जो चार पहिया गाड़ी है या माल ढुलाई का जो वाहन है वो आसानी से चला जाता है, तो क्या है इसमें आप ही को सुविधा होगी। आप जब भी माल को तोड़ेंगे, आप अपनी फसल को हार्वेस्ट करेंगे तो उसको तुरंत गाड़ी में भर के बेचने के लिए आपको शहर में भेज सकते हैं। ताकि अब मान लीजिए कहीं ऐसी जगह पे जहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं है, बहुत दूर से आपको ट्रक ही नहीं जा सकता, कोई फैसिलिटी नहीं है, तो वहाँ पे क्या है आपको पैदा तो कर लेंगे, लेकिन आपके टाइम पे आपकी ट्रांसपोर्ट ना होने के कारण फसल बर्बाद हो जाएगी। अब मंडी की निकटता, मार्केट फैसिलिटी क्या है? अगर समीप की ऐसी मंडी या बाज़ार हो जहाँ पे आप फल ले जाकर बेच सकते हैं तो ये तो सबसे अच्छा रहता है, सर्वोत्तम रहता है। अन्यथा आप फल को थोड़ा दूर ले जाके बोएँगे मतलब बेचेंगे तो उसमें थोड़ा खर्चा करना पड़ेगा आपको, और जो अगर पके फल हैं तो उनके ख़राब होने का डर बना रहता है। ठीक है। अब आजकल क्या करते हैं, कच्चे ही फल तोड़कर उनको रासायनिक पदार्थ लगाकर ही दूर मंडियों में भेज दिया जाता है। अब वो पदार्थ क्या है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। छठा पॉइंट है इसमें जलवायु। देखिए, बाग लगाते समय वहाँ की जलवायु का भी ध्यान रखना आवश्यक होता है। जैसे सेब, नाशपाती, खुबानी। मान लीजिए आप ये टेम्परेट फ्रूट्स हैं, आपका एप्पल है, सेब जिसे बोलते हैं, नाशपा नाशपाती है, प्लम है, ठीक है। अब इनको आप सोचेंगे कि अगर उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में लगाएँगे, ठीक है, या ट्रॉपिकल क्लाइमेट में लगाएँगे, एरिड क्लाइमेट तो नहीं हो पाएँगे आपको ना। इनको ठंडी जलवायु चाहिए, शीतोष्ण जलवायु चाहिए, तो इनको उसी हिसाब से इन्हीं की जो जलवायु इनकी जो रिक्वायरमेंट होती है उसमें ही लगाना चाहिए। जैसे सेब, नाशपाती, खुबानी, बेरी आदि को शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में। अब आपका आम, केला ये उष्ण कटिबंधीय तथा नींबू, लोकाट, लीची आदि को समशीतोष्ण क्षेत्रों में लगाना चाहिए। श्रमिकों की सुविधा देखिए, लेबर फैसिलिटी। अब बाग लगाने के लिए आपको तथा विभिन्न कार्य करेंगे, उसमें प्रूनिंग का काम करेंगे, स्प्रे करवाएँगे, कटाई छटाई करवाएँगे, तो क्या है आपको श्रमिक लेबर की आवश्यकता पड़ेगी। अब क्या है, अगर आप वहाँ पे लेबर की फैसिलिटी है तो वो बाग लगाने के लिए अच्छा रहेगा। घनी आबादी, जंगल तथा भट्टे से दूर। अब वहाँ स्थान जहाँ बाग लगाया जा रहा है, भट्टे व जंगलों के निकट नहीं होना चाहिए। जंगल के निकट होगा तो जंगली जानवरों द्वारा हानि होगी आपको, ठीक है। और तथा पक्षियों के फलों, पक्षियों से फलों को बचाना कठिन हो जाता है। अब घनी आबादी के एकदम पास होगा तो क्या है, मनुष्य से आपको नुकसान होगा, ठीक है। और ईंट के भट्टे, ईंट के भट्टों से आपको बता दूँ कि आम में ब्लैक टिप नाम की बीमारी ईंट के भट्टों के कारण आती है। तो ईंट के भट्टों से दूर आम का बाग हमेशा लगभग लगभग एक से डेढ़ किलोमीटर दूर ही लगना चाहिए। एक से डेढ़ किलोमीटर के आसपास ईंट के भट्टे नहीं होने चाहिए, ठीक है। कीट तथा बीमारी का प्रकोप, ऐसे क्षेत्रों में बाग ना लगाएँ जहाँ पे कीटों बीमारियों का अधिक प्रकोप होता हो। यदि किसी विशेष स्थान पर किसी विशेष बीमारी का प्रकोप होता है तो उस स्थान पर भी बाग लगाने से बचना चाहिए। अन्य सुविधाओं में जैसे देखिए कि बाग ऐसे स्थानों पर लगाइए जहाँ लोगों को फलोत्पादन में रुचि हो, सरकार द्वारा सहायता उपलब्ध हो। अब सरकार अब ज़िले में या राज्य के कई ज़िलों को फल पट्टी क्षेत्र घोषित कर देती है। तो जहाँ सिंचाई के लिए विद्युत, रोगों की रोकथाम के लिए रसायन तथा फलों के परिवहन के लिए विभिन्न साधनों को सरकार कम कीमत पर उपलब्ध कराती है। अतः ऐसे स्थानों पर बाग लगाना लाभप्रद रहता है। अब हम बात करेंगे वृक्षारोपण की। तो देखिए, वृक्षारोपण में क्या है कि जब आप बाग लगाते हैं तो कुछ सिस्टम ऑफ प्लांटिंग है, तो उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। पहले हम जो बाग के लिए आप पौधे लगाते हैं उनके समय की चर्चा करते हैं। तो इसमें एक चीज़ याद रखिएगा कि एवरग्रीन जो पौधे होते हैं, एवरग्रीन मतलब जिनमें पूरे साल पत्ती रहती है, हरे भरे रहते हैं, उनको आप कब लगा सकते हैं? उनको आप वर्षा ऋतु यानी जुलाई अगस्त में लगाइए या बसंत ऋतु में फरवरी मार्च में लगाया जाता है। और पतझड़ यानी डेसिडुअस नेचर होता है जिनका, जिनमें साल में एक बार पत्ते अवश्य झड़ते हैं, जिन फल फलों में, जिन फल के पेड़ों में, उन्हें आप दिसंबर से फरवरी के माह में लगाते हैं। और कभी भी लगाएँगे तो क्या, या तो सुबह को लगाएँगे अथवा शाम के समय लगाएँगे पौधों को खेतों में। अब देखिए, कुछ विधियाँ होती हैं, जब आप बाग लगाने जाते हैं और चार्ट इस्टेब्लिश करने जाते हैं तो कुछ अलग-अलग विधियों या सिस्टम के द्वारा पौधे लगाए जाते हैं, उन्हीं के बारे में हम चर्चा करते हैं। देखिए, इसमें एक होती है स्क्वायर मेथड। ये देखिए स्क्वायर मेथड का चित्र है। अब इस, ये सरल विधि है, इसमें क्या है, पंक्ति से पंक्ति की और पौधे से, देखिए ये पंक्ति है तो पंक्ति से पंक्ति की तथा पौधे से पौधे की दूरी समान होती है। तो देखिए ये स्क्वायर बन रहा है ना, तो इसको हम क्या कहते हैं, वर्गाकार विधि। इसमें क्या है, बाग में सिंचाई तथा कृषि क्रियाओं में सुविधा रहती है। अब, अब क्या है, दूसरी विधि आ जाती है आयताकार विधि, रेक्टेंगुलर विधि। अब ये विधि भी वर्गाकार विधि के समान है, समान है, बट इसमें अंतर क्या है कि पंक्ति से पंक्ति की दूरी वृक्ष से वृक्ष की दूरी से अधिक होती है, यानी जो प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस है, आप देखिए ना, ये, ये प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस है, इसको कम कर देते हैं। रो टू रो डिस्टेंस यानी पंक्ति से पंक्ति की दूरी सामान्य रहती है, लेकिन पौधे से पौधे की दूरी को कम कर दिया जाता है। तो ये कि रेक्टेंगुलर बन, आयताकार एक आकृति बनती है, इसीलिए हम आयताकार विधि कहते हैं। अब इस विधि में क्या है, वर्गाकार विधि की अपेक्षा कुछ कम पौधे लगते हैं। चार पौधों को मिलाकर अगर देखेंगे तो मैंने आपको बताया आयत के समान आकृति दिखाई देती है। तीसरी विधि आती है आपकी ट्रायंगुलर मेथड। ये मेथड भी क्या है आपका वर्गाकार, जो ये मेथड बताया था इसके समान ही है, बस अंतर क्या है इसमें कि इसमें पहली रो आपने लगाई, लेकिन जो दूसरी, ये मान लीजिए आपकी पहली रो है, तो, तो जो दूसरी पंक्ति में पौधे लगाएँगे वो पहली पंक्ति के पौधे के जस्ट बीच से लगाएँगे। जैसे देखिए मान लीजिए पहला पौधा आपने ये लगाया, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो आपने फिर क्या है जो जगह बची उसके सामने, जो सामने की जगह है उसके बीच में अगली पंक्ति में पौधे लगाते हैं। देखिए पौधों की दूसरी पंक्ति में पौधों की पहली पंक्ति के सामने ना लगाकर उनके बीच में लगा। देखिए ये पौधा इसके सामने ना लगाकर इसके इन दोनों जैसे बीच में लगा, देखिए ये बीच में लगाया, ये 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 बीच में लगाया है। ऐसी ये दो इस पंक्ति के पौधे ये दो हैं, इनके बीच में सामने ये बीच में लगाया है पौधा। तो इस प्रकार ये ट्रायंगुलर मेथड कहलाता है। अब दो पंक्तियों के तीन पौधों को अगर आप देखेंगे, देखिए ये दो पौधे हैं, ये दो पंक्ति हैं, पंक्ति एक और ये पंक्ति दो, इनके तीन पौधों को अगर आप देखेंगे तो कौन सी आकृति दिख रही है आपको? ट्रायंगुलर, यानी एक त्रिभुज की आकृति दिख रही है। ठीक है, अब इसमें भी कुछ अधिक पौधे लग जाते हैं स्क्वायर मेथड से, और ये अधिक, लेकिन ये विधि अधिक उपयोगी नहीं मानी जाती है। अब हेक्सागोनल मेथड, हेक्सागोनल मेथड आपका ट्रायंगुलर मेथड की तरह ही होता है। अब इसमें क्या होता है कि अब देखिए जो इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये ये देखिए इस विधि को देखिए, ये ये मान लीजिए ये ट्रायंगल है, ये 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 ट्रायंगल है, तो जो ये आपका समबाहु त्रिभुज है इसके हर कोने पे एक एक पेड़ लगाया जाता है। देखिए एक पेड़ यहाँ लगाया, एक यहाँ लगाया, एक यहाँ लगाया, एक ये लगाया, ठीक है, एक ये लगाया, एक ये लगाया और एक ये लगाया। तो आपकी कौन सी आकृति आती है? हेक्सागोनल आकृति आती है, और बीच में एक और इसमें एक और पेड़ लगा दिया जाता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? हेक्सागोनल या षष्ठ भुजाकार विधि। इस विधि में एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा। देखिए मैंने ये तो बता ही दिया कि त्रिभुजाकार जैसी है कि इसमें इसको, इसमें याद रखने वाली विधि क्या है कि इसे समद्विबाहु त्रिभुज विधि भी कहा जाता है। एक तो ये याद रखने वाली चीज़ है। दूसरा क्या है, हेक्सागोनल मेथड में क्या है आपका पंद्रह प्रतिशत पौधे आपकी जो आपका स्क्वायर मेथड है, जो आपका वर्गाकार मेथड है, उससे पंद्रह प्रतिशत अधिक पौधे लगते हैं आपके। ये कहाँ पे, ये विधि को कहाँ पे यूज किया जाता है? जहाँ पे आपकी भूमि कॉस्टली है, महँगी भूमि है। दूसरी चीज़, जहाँ पर आपकी लैंड बहुत ज़्यादा, यानी भूमि जो है बहुत ज़्यादा फर्टाइल है, बहुत ज़्यादा उपजाऊ है, वहाँ पे इस विधि का उपयोग किया जाता है। ठीक है, अब ये देखिए अगली विधि है, ये है पंचकोण विधि। ठीक है, ये रुनकंग्स नहीं है, ये क्विनकंग्स है, ये क्यों मानिए इसको ये।
क्विनकंक्स मेथड यानी पंचकोण विधि। अभी यह विधि वर्गाकार विधि के समान है, विधि है। अंतर यह है कि वर्ग के बीचों बीच एक पौधा और लगा दिया जाता है। देखिए, ये स्क्वायर मेथड ने बताया था ना, पौधे से पौधे की और पंक्ति से पंक्ति की दूरी समान होती है, तो ये वर्ग बन गया। अब इस वर्गाकार विधि में अगर एक हम टेम्परेरी प्लांट लगाते हैं, टेम्परेरी प्लांट ऐसा होता है, मान लीजिए आपने कोई यहाँ पे आम का बगीचा लगाया, ये सारे पेड़ आम के हैं। अब आम का आपका बगीचा मान लीजिए तीन चार पाँच चार पाँच सालों में फल देना स्टार्ट करेगा, तो तब तक क्या करेंगे, तब तक आपका बीच का स्पेस जो है ये ये खाली रहेगा। तो इसमें हम क्या करते हैं, पपीता, ठीक है, पपीता हो गया, केला हो गया, आपका खुबानी हो गया, आड़ू हो गया, तो ये इन पौधों को लगा दिया जाता है ताकि जब तक आपके जो आम का बाग है ये फल देना शुरू करेगा तब तक हम कुछ एक्स्ट्रा आमदनी ले सकें, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं, क्विनकंक्स मेथड कहते हैं। ये अस्थाई होते हैं। जब जब आपका जो मेन जो ऑर्चार्ड है, यानी जो मेन मुख्य फसल है, मुख्य फल उत्पादन जिसका करना है, वो जब पौधे आपके क्या करेंगे, फल उत्पादन देने लगेंगे, तो आप इन बीच में लगाए गए अस्थाई पौधों को आप हटा दोगे, ठीक है। तो इसे हम क्विनकंक्स मेथड कहते हैं। कंटूर विधि क्या होती है, देखिए कंटूर आपको पता है पहाड़ों पर ही कंटूर फार्मिंग होती है, तो कंटूर विधि भी वही है। यह विधि पहाड़, इसमें याद रखिएगा कंटूर मेथड पहाड़ों पर प्रैक्टिस किया जाता है या स्लोप जहाँ पे हो वहाँ पर प्रैक्टिस की जाती है। यह विधि पहाड़ी, असमतल, ढालू अथवा टेढ़ी मेढ़ी भूमि पर अपनाई जाती है। खेत के ढाल को देखकर मेड़ बनाए जाते हैं। गड्ढों को खोदते समय क्या ध्यान रखते हैं कि गड्ढा खोदते समय मिट्टी गड्ढे के ऊपरी सतह की ओर लगानी चाहिए, अन्यथा वर्षा होने पर मिट्टी नीचे की सतह की ओर कट जाती है। इससे पौधे की सही रेखाओं पर न लगकर कंटूर मेड़ बनकर वहाँ गड्ढे खोदकर लगा देते हैं, ठीक है। अब पेड़ आप लगा रहे हो तो इनमें से कोई भी विधि आप लगा सकते हैं। स्क्वायर मेथड आपकी बहुत ज़्यादा इजी रहती है और अच्छी रहती है, ठीक है, वर्गाकार विधि। अब ये देखिए, जो एक कमर्शियल प्लांटिंग के लिए जब आप ऑर्चार्ड लगाते हैं तो कुछ जो संस्तुति की जाती है कि पौधों से पौधों की कितनी दूरी रखी जाए ताकि उनको पर्याप्त मात्रा में हवा, सूर्य का प्रकाश, न्यूट्रिशन मिलते रहे। देखिए अगर देसी आम है तो आप 10 12 से 16 मीटर की दूरी रख सकते हैं पौधे से पौधे और रो से रो। कटहल, लीची, कलमी आम है तो 10 से 12 रख लीजिए। इसी प्रकार सैतूत, कमरख, आंवला या जामुन है तो आप 9 से 10 मीटर दूरी रख सकते हैं प्लांट टू प्लांट और रो टू रो। अब बेर का पौधा है तो 8 से 9, अमरूद और लोकाट यानी अमरूद और लोकाट में 6 से 8। इसी प्रकार केला, फालसा, पपीता, करोदा में क्या है, 2 से 3 मीटर पौधे से पौधे और पंक्ति से पंक्ति। अंगूर में 3 से 3 मीटर। तो ये आपकी दूरियां इन दूरियों को, इन दूरियों में लगाया जाता है विभिन्न पौधों को। अब गड्ढे खोदना, डिगिंग ऑफ पिट्स क्या है? देखिए, पौधे लगाने से आप एक से डेढ़ महीने पहले तो गड्ढों को खोद लेना चाहिए। अगर बहुत ही बड़े वृक्ष लगा रहे हैं जैसे आम, कटहल आदि, तो आपका गड्ढे का साइज क्या होगा? One in one into one into one, यानी एक मीटर व्यास का एक मीटर गहरा, ठीक है, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई के हिसाब से one into one into one metre आकार के गड्ढे आप खोदेंगे। छोटे आकार के फल वृक्षों के लिए जैसे पपीता, आड़ू, नींबू, केला आदि के लिए क्या करेंगे आप? साठ इंटू साठ इंटू साठ सेंटीमीटर आकार के गड्ढे खोदेंगे, ठीक है। वर्षा ऋतु में पौधे लगाने के लिए मई से जून, ठीक है, और बसंत ऋतु में पौधे लगाने के लिए जनवरी के प्रारंभ में गड्ढे खोद लेते हैं। अब गड्ढे खोदने के लाभ क्या-क्या हैं देखिए। अब हानिकारक जो कीड़े हैं वो धूप से मर जाएँगे, आप मिट्टी को बाहर निकाल के फैला के रखेंगे तो कीड़े मर जाएँगे। मिट्टी के अंदर कंकड़ पत्थर आदि का पता चल जाता है, उन्हें भी निकाल कर अलग कर देंगे। अब जो मिट्टी निकालेंगे उसमें आप खाद भी मिला लेंगे बढ़िया से, तो मिट्टी की उर्वरता बढ़ जाएगी, ठीक है। और पौधों की कोमल जड़ों को बढ़ने के लिए ढीली मिट्टी मिल जाती है। अब जो गड्ढे खोदे हैं आपने आपके फल पौधे लगाने के लिए, उसमें उसको देखिए। खाद भूमि की किस्म पर डाली जाती है। कमज़ोर भूमियों में अधिक और उपजाऊ भूमियों में कम खाद डाली जाती है। बालू भूमि में एक बट्टा दो से तीन बट्टा चार भाग गोबर की सड़ी खाद, एक बट्टा दो से एक बट्टा चार भाग मिट्टी और प्लस हड्डी का चूरा डालकर गड्ढे भरे जाते हैं। दोमट मिट्टी में देखिए, एक चौथाई से एक तिहाई भाग खाद, दो तिहाई से तीन चौथाई भाग मिट्टी मिलाकर गड्ढे में भरे जाते हैं। तथा चिकनी भूमि में एक तिहाई भाग खाद, एक तिहाई भाग मिट्टी और एक तिहाई भाग बालू मिलाकर गड्ढे भरे जाते हैं, जिससे भूमि हल्की हो जाए। खाद मिलाने का कार्य जुलाई में किया जाता है तथा गोबर की सड़ी हुई खाद ही डाली जाती है, वरना पौधों में कच्ची खाद से दीमक। अच्छा, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, अपने खेत में कभी भी कच्चा गोबर ना यूज कर, करें। कच्चा गोबर क्या करता है, कच्चे गोबर के देखिए नुकसान क्या है। कच्चा गोबर का पहला नुकसान है, वो क्या करेगा, दीमक को खेत में अट्रैक्ट करेगा। जो दीमक है वो कच्चे गोबर की तरफ आती है, अट्रैक्ट होती है, तो आपके यहाँ दीमक की समस्या बढ़ जाएगी। दूसरा, अगर खेत में कच्चा गोबर मिलाएँगे तो शुरू में खेत में जो भी उपलब्ध नाइट्रोजन है उसकी कमी हो जाएगी, क्योंकि जो माइक्रो है, माइक्रोब्स है, यानी जो बैक्टीरिया है, जब वो कच्चे गोबर का डिकम्पोजिशन करेंगे तो उनको नाइट्रोजन की आवश्यकता होगी। उस नाइट्रोजन की आवश्यकता की पूर्ति के लिए वो भूमि में जो भी उपलब्ध नाइट्रोजन है उसको यूज कर लेते हैं, जिस कारण से कच्चे गोबर को डिकम्पोज करने में आपकी नाइट्रोजन की कमी हो जाती है। इसलिए कच्चा गोबर खेत में नहीं डालना चाहिए, इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग।
गड्ढे भरने का देखिए क्या, गड्ढों को भरने से पहले खाद को मिट्टी में अच्छा अच्छी से मिला लीजिए, ठीक है। जुलाई तक ये कार्य कर लीजिए अगर आप बरसात में पौधे लगा रहे हैं। ऊपरी सतह में बिना खाद वाली मिट्टी डालते हैं जिससे जड़ें भोजन की तलाश में गहराई तक पहुँचे तथा पौधे तेज हवाओं से गिरने ना पाए। गड्ढा ऊपरी सतह से आठ दस सेंटीमीटर खाली रहना चाहिए जिससे सिंचाई के पानी के लिए थाला बनाया जा सके, ठीक है। पौधों की खरीद करना, पौधे और जो भी आप खरीदते हैं हमेशा प्रमाणित नर्सरी से ही पौधे आपको प्राप्त करने चाहिए, जिससे कि, क्योंकि अगर आप ऑर्चार्ड लगाने जा रहे हैं तो तीन साल चार साल बाद आपको पता चलेगा। आप शुरू में तो पैसे बचा लेंगे लेकिन बाद को आपको भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। इसीलिए हमेशा प्रमाणित नर्सरी से ही पौधे खरीदने चाहिए। प्लांटिंग देखिए, पौधरोपण, पौधे लगाने या रोपने का सर्वोत्तम समय संध्या का है। इस समय ताप कम रहता है। पौधे लगाने के बाद रात्रि का समय मिलता है। इस प्रकार पौधे 12 से 14 घंटे तक ठंडक मिल जाती है और वो जड़ पकड़ लेते हैं। वर्षा ऋतु में बदली रहते हुए किसी भी समय रोपे जा सकते हैं। अगर बारिश का मौसम है, बदरी है, तो किसी भी समय पौधे लगा दीजिए। पौधे लगाने के बाद सिंचाई कर देनी चाहिए। पौधों को गड्ढों में इतना गहरा रोपते हैं कि जड़ों के अतिरिक्त पौधे का तना पाँच सेंटीमीटर तक ढक जाए। तनों के चारों ओर 25 सेंटीमीटर व्यास का थाला बना दीजिए जिससे कि पानी सीधा तने के संपर्क में ना आए। अब देखिए विभिन्न जो मेथड बताए थे मैंने, वर्गाकार, षटकोण, पंचकोण से, अब उस उससे किस प्रकार पौधों की संख्या आती है। देखिए अगर पेड़ों की दूरी देखिए, यहाँ पेड़ों की दूरी मीटर में वर्गाकार विधि, अब इस दूरी को अगर हम फॉलो करें तो वर्गाकार विधि से, षटकोण विधि से और पंचकोण विधि से कितने कितने पौधे आएंगे। देखिए अगर एक मीटर डिस्टेंस है plant to plant, row to row, तो वर्गाकार यानी स्क्वायर मेथड से दस हज़ार पौधे एक हेक्टेयर में आएंगे, यानी ढाई एकड़ में या पंद्रह बीघे में। और षटकोण विधि से कितने आएंगे, ग्यारह हज़ार पाँच सौ। उसी प्रकार अगर देखिए आपकी दस मीटर, जैसे आम के लिए मैंने बताया था, आम के लिए अगर दस मीटर पौधों की दूरी रखते हैं तो वर्गाकार विधि से सौ पौधे आएंगे। और मैंने बताया था ना षटकोण विधि से पंद्रह प्रतिशत ज़्यादा, तो इसका पंद्रह प्रतिशत हो गया पंद्रह, तो इसमें पंद्रह जोड़ दीजिए तो एक सौ पंद्रह पौधे षटकोण विधि में आएंगे। और पंचकोण विधि में कितने आते हैं, दो सौ इक्यासी, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब देखिए गड्ढे तैयार करना, आग लगाने के लिए, सॉरी बाग लगाने के लिए, ये बाग है, बाग लगाने के लिए गड्ढे निम्नलिखित विधि से तैयार किए जाते हैं।
बाग लगाने के लिए देखिए निम्नलिखित विधि से गड्ढे तैयार किए जाते हैं। खेत में पहले चिन्ह लगाइए। खेत में गड्ढे खोदने से पूर्व सड़क और नालियाँ बनाकर बाग को विभिन्न खंडों में बांट लेना चाहिए। अब बाग की बाहरी परिमिति के अंदर की ओर छः से सात मीटर अंतर एक पंक्ति लगानी चाहिए। गड्ढे खोदना, जब पौधे लगाने हो उससे एक दो महीने पहले गड्ढे खोद लीजिए, मैंने आपको बताया। बड़े वृक्ष हैं तो एक क्यूबिक मीटर व्यास के, और छोटे हों तो मध्यम श्रेणी के हों तो नब्बे, और उससे भी छोटे हों तो साठ सेंटीमीटर क्यूबिक सेंटीमीटर के पौधे और गड्ढे खोदने चाहिए। गहरे गड्ढे खोदने के लिए गड्ढे गोलाकार होने चाहिए और उनका व्यास नीचे से ऊपर की ओर एक सा होना चाहिए। उनमें अच्छी तरह से खाद भरकर अच्छी तरह गुड़ाई करनी चाहिए। गड्ढे खोदने का सर्वोत्तम समय मई का महीना है, अगर आप बरसात में पौधे लगाने जा रहे हैं। गड्ढों का भरना, जुलाई के प्रथम प्रारंभ में गड्ढों से निकाली मिट्टी में आवश्यक मात्रा में खाद मिलाकर गड्ढों को भर दिया जाए। वर्षा होने पर या गोबर की सड़ी खाद मिली हुई मिट्टी भली प्रकार से बैठ जाएगी। अगस्त में इन गड्ढों के ऊपर 25 सेंटीमीटर भाग में बिना खाद मिली मिट्टी डालकर गड्ढे भर देने चाहिए। ठीक है। गड्ढों की सिंचाई, गड्ढों की अच्छी प्रकार से भरकर उन्हें गहरी सिंचाई कर देनी चाहिए, जिससे गड्ढे की मिट्टी अच्छी प्रकार से बैठ जाए। गड्ढे में मिट्टी भरकर सिंचाई कर देनी चाहिए और गड्ढे के केंद्र पर एक खूंटी गाड़ देनी चाहिए। पौधे की रोपाई, पौधे की रोपाई वर्षा ऋतु में जुलाई से सितंबर तक अथवा बसंत ऋतु में फरवरी से मार्च तक लगाए जा सकते हैं। पौधे लगाते समय गड्ढे में खूंटी उखाड़कर पौधे की जड़ की मिट्टी के आकार का गड्ढा खोदना चाहिए और उसमें आप कीटनाशक मिला दीजिए। इसमें तो ऑलरेडी लिखा है, आप क्लोरोपाइरीफॉस या कोई भी कीटनाशक मिला सकते हैं। मिलाने के बाद उसमें पौधा लगा के, पौधे को लगाकर गड्ढे के चारों तरफ मिट्टी की ढाल कर गड्ढे को भर देना चाहिए। उसके बाद पौधे की हल्की सिंचाई कर दीजिए। ठीक है। समय समय पर निराई गुड़ाई करते रहिए। जो थाला है, जो आपका ये थाला है, थाला है और थाले में मान लीजिए पौधा लगा है, तो इस थाले में ध्यान रखिए, इस थाला आपका क्या है, ये खरपतवार से ज़रूर यहाँ पे खरपतवार ना हो, ठीक है, ताकि इसका अच्छे से इसको वायु और न्यूट्रिशन मिलता रहे। खाद उर्वरक, पेड़ों से अच्छे फल प्राप्त करने तथा पेड़ों के समुचित विकास के लिए प्रतिवर्ष खाद और उर्वरक की मात्रा आठ से नौ वर्ष तक देनी चाहिए। अब खाद और उर्वरक देने के लिए क्या है, पेड़ के नीचे बिछाकर तथा बिखेर कर खुदाई कर देनी चाहिए। प्रति पौधा 10 से 15 किलोग्राम गोबर की खाद, 200 ग्राम डीएपी, 100 ग्राम पोटेशियम सल्फेट तथा दीमक आदि से बचाव के लिए 5 एम एल क्लोरोपायरीफॉस प्रतिवर्ष देना चाहिए। कटाई छटाई देखिए, ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग जिसे बोलते हैं। कटाई छटाई करने से पौधे का आकार इच्छानुसार हो जाता है, अतः मुख्यतः अधिक बढ़ जाता है और शाखाएं कम रहती है। भूमि में 60 सेंटीमीटर ऊंचाई तक केवल तना ही रहना चाहिए, मतलब 60 सेंटीमीटर ऊंचा आपका क्या है, ये आपका मेन जो तना है, ट्रंक है, ट्रंक रहे। उसके बाद आपकी क्या है, यहाँ से जो शाखाएँ निकल रही हैं वो अलग अलग डायरेक्ट चारों दिशाओं में शाखाएँ रहें और बीच में खाली रहे, जिससे सूरज की रोशनी अंदर आए और कीड़े मकोड़े या बीमारियाँ ना लगने पाए पौधे में। इसके पश्चात देखिए यही है, पाँच से साठ, पचास से साठ सेंटीमीटर की दूरी पर दो दो शाखाएँ छोड़नी चाहिए। बीमार और कमज़ोर शाखाओं को बाद में आप काट सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने इस डायरेक्शन में भी दो तीन शाखाएँ छोड़ दी, धीरे धीरे मैंने इनको काट दिया और एक शाखा को मेंटेन कर लिया। पाले और तथा लू से बचाव। जाड़े में पाले और गर्मियों में लू से बहुत हानि होती है, इससे पौधे मर भी जाते हैं। दिसंबर जनवरी में जब ज़ीरो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो जा टेम्परेचर हो जाता है और आकाश साफ साफ हो, हवा ना चल रही है, तो समझना चाहिए कि पाला पड़ सकता है। तो पाले से बचाने के लिए आप चारों ओर जो कूस ग्रास होती है या घास की पुआल की टाट लगा सकते हैं। ग्रीष्म ऋतु में मई जून के महीनों में गर्म और खुश्क शुष्क तेज पछुआ हवाएँ चलती हैं। ये पौधों के अंगों को झुलसा देती हैं, कभी-कभी पौधे मर भी जाते हैं। तो अतः इन लू से बचाने के लिए पौधों की सिंचाई कर देनी चाहिए। कीट पतंगों से बचाव के लिए समय समय पर आपका रोगौर है पॉइंट फाइव परसेंट या पॉइंट टू परसेंट, ये फाइव परसेंट ज़्यादा लिखा है, पॉइंट टू परसेंट के हिसाब से रोगर या मेटासिस्टॉक भी बोलते हैं, कीटनाशक है। ये मैलाथियान पॉइंट टू परसेंट यानी दो M L per litre, point two percent का मतलब हुआ दो एम एल, दो M L per litre of water, ठीक है। इसका सॉल्यूशन बना के पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल पर आप खेतों में छिड़काव करते रहिए। फफूंदी लगने वाली बीमारियों के लिए आप ब्लाइटॉक्स यानी ये कॉपर ऑक्सीक्लोराइड है, ठीक है, इसे कॉपर ऑक्सीक्लोराइड बोलते हैं। इसका आप दो परसेंट, पॉइंट टू परसेंट का सॉल्यूशन यानी दो एम एल पर लीटर में घोल के इसको आप छिड़काव कर सकते हैं। दीमक से बचाए बचाव के लिए आप नीम की खली का उपयोग कर सकते हैं। पेड़ों के नीचे पाँच प्रतिशत हेप्टाक्लोर धूल अच्छी तरह से मिलाई जा सकती है। गहरी जल्दी जल्दी सिंचाई करिए। सिंचाई के समय पानी में एक लीटर क्लोरोपायरिफॉस का प्रयोग कर दीजिए, ठीक है। अब हम अगले लेक्चर में पढ़ाई करेंगे गृह वाटिका या किचन गार्डन की तथा फलोद्यान की। Thank you.